Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं 22 July 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, यूपीएससी के चेयरमैन कौन थे जिन्होंने अपने पद से रिजाइन कर दिया है? आंसर हो जाएगा डॉक्टर मनोज सोनी। तो डॉक्टर मनोज सोनी ने व्यक्तिगत कारणों से यूपीएससी के अध्यक्ष के पद से रिजाइन कर दिया है। ऑप्शन डिस्कस कर लेते हैं। तो इकबाल सिंह लालपुरा कौन है? यह अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं। अच्छा, राजीव लक्ष्मण करंदीकर कौन है? तो ये राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष हैं। और हंसराज अहीर ये ओबीसी आयोग के अध्यक्ष हैं। तो ये नियुक्तियां भी आप नोट कर सकते हैं, एग्जाम की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट हैं। तो यूपीएससी के अध्यक्ष डॉक्टर मनोज सोनी का कार्यकाल 2029 में समाप्त होने वाला था, लेकिन उन्होंने कार्यकाल पूरा होने से पहले ही रिजाइन कर दिया है। वो गुजरात के रहने वाले हैं, इस बात को आप याद रखिएगा। उन्होंने 2023 में यूपीएससी के अध्यक्ष के पद की शपथ ली थी। बात करते हैं यूपीएससी की, तो इसका फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन और यह एक संवैधानिक निकाय है, यानी इसका वर्णन संविधान में किया गया है। इसकी स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 1926 को। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 308 से 323 तक यूपीएससी का वर्णन किया गया है। यूपीएससी में एक अध्यक्ष होता है और 10 इसके सदस्य होते हैं। तो अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष का होता है या उनकी 65 वर्ष की आयु तक होता है। जो पहले हो जाएगा वही उनका कार्यकाल माना जाएगा। अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। कुछ प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष डिस्कस कर लेते हैं, जैसे राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा। एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अध्यक्ष कौन है? राकेश रंजन। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? अशोक कुमार माथुर। और भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन है? रवनीत कौर। केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के अध्यक्ष कौन है? जिष्णु बरुआ। डब्ल्यूएफआई एथलीट आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? नरसिंह यादव। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष कौन है? एम जगदीश कुमार। भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष हैं डॉक्टर अजीत कुमार मोहंती। और राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रियांक कानूनगो। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय खान मंत्री जी किशन रेड्डी ने राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया है? आंसर हो जाएगा कोलकाता में। तो कोलकाता में जी किशन रेड्डी के द्वारा राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र का शुभारंभ किया गया है।
अच्छा, नई दिल्ली की बात आई है तो यहाँ पर अभी हाल ही में चौसठवीं अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन परिषद की बैठक आयोजित की गई है और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? भारत ने की थी। बेंगलुरु में अभी हाल ही में कंबाला प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था और चेन्नई में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का निर्माण किया जाएगा। लेकिन ये जो पार्क बनाया जाएगा ये चेन्नई के पास मापेडू में बनाया जाएगा। तो कोलकाता में जो राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र यानी नेशनल लैंडस्लाइड फोरकास्टिंग सेंटर शुरू किया गया है, इसका उद्देश्य होगा भारत में लैंडस्लाइड वाले क्षेत्रों का पता लगाना। और लैंडस्लाइड वाले क्षेत्रों का पता लगाने का काम किसका होगा? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का, यानी भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का। इसके अलावा जी किशन रेड्डी ने भू संकेत वेब पोर्टल और भूस्खलन मोबाइल ऐप का भी शुभारंभ किया है। और आपको याद रखना है कि भूस्खलन पूर्वानुमान प्रणाली 2030 तक पूरे भारत में उपलब्ध करा दी जाएगी। चलिए बात करते हैं जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की। तो इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में की गई थी और यह एक वैज्ञानिक एजेंसी है। इसका उद्देश्य है भारत का जियोलॉजिकल सर्वे और अध्ययन करना। मुख्यालय कहाँ है इसका? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। यहाँ पर बात आई थी एक सेंटर की, यानी एक केंद्र की। तो चलिए डिस्कस करते हैं हाल फिलहाल में स्थापित किए गए कुछ प्रमुख केंद्र। जैसे मॉरिशस में पहला विदेशी जन औषधि केंद्र स्थापित किया गया है। दुनिया का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर बनाया गया है दिल्ली में, जिसका नाम है यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर। वाराणसी में दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वर्वेद महामंदिर का अभी हाल ही में उद्घाटन किया गया है। भारतीय तटरक्षक बल ने तमिलनाडु के मंडपम में जलीय केंद्र का उद्घाटन किया है। अहमदाबाद में इन स्पेस ने सैटेलाइट और पेलोड तकनीकी केंद्र का उद्घाटन किया है। और भारतीय नौसेना के लिए डीआरडीओ के द्वारा केरल के इडुक्की में अंतरिक्ष प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया है। भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में भारत के पहले इंडोर एथलेटिक्स और जलीय केंद्र का उद्घाटन किया गया है। असम के सिलचर में पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन किया गया है और एम्स देवघर में दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया है। इसके अलावा चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया है और गुजरात के अहमदाबाद में भारत के पहले खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरो स्पोर्ट्स इंडिया ने भारत में मोटो जीपी के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? आंसर हो जाएगा शिखर धवन को। तो क्रिकेटर शिखर धवन को यूरो स्पोर्ट्स इंडिया के द्वारा भारत में होने वाली मोटो जीपी के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अच्छा, दीपिका पादुकोण की बात आई है तो वह Bisleri, Techno, Hyundai motor India की ब्रांड एम्बेसडर हैं। और पंकज त्रिपाठी पांचवें भारत रंग महोत्सव 2024 के ब्रांड एम्बेसडर थे और नीरज चोपड़ा स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर हैं।
चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो यूरो स्पोर्ट्स क्या है? तो यह एक टेलीविजन स्पोर्ट्स चैनल है। तो इसके यूरो स्पोर्ट्स इंडिया ने भारत के क्रिकेटर शिखर धवन को भारत में मोटो जीपी के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। देखिए यहां पर एम्बेसडर की बात आई है तो कुछ इंपॉर्टेंट एम्बेसडर डिस्कस कर लेते हैं। जैसे फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? नरेंद्र कुमार यादव। अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव आयोजित किए गए हैं 2024 के, तो इसमें पंजाब का स्टेट आइकॉन किसे बनाया गया था? शुभमन गिल को। बोट के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह बने थे। लोकसभा चुनाव 2024 में चुनाव आयोग के द्वारा एम्बेसडर कौन बनाए गए थे? आयुष्मान खुराना। इसके अलावा प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में रियान पराग और नीतीश कुमार रेड्डी बने हैं, ये दोनों क्रिकेटर हैं। पीवी सिंधु को तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है और एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर एम एस धोनी और सिट्रोइन इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर भी एम एस धोनी बनाए गए हैं। स्पेस इंडिया की brand ambassador Sanjana Sanghi, Slice की ब्रांड एम्बेसडर नयनतारा और एवरेडी एवं स्पीड पेट्रोल के ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा बने हैं। और राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकॉन कौन बनाए गए हैं चुनाव आयोग के द्वारा? शीतल देवी। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को किस राज्य सरकार ने निरस्त कर दिया है? आंसर हो जाएगा असम। तो दोस्तों असम की गवर्नमेंट के द्वारा मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को निरस्त कर दिया गया है। अच्छा, गुजरात की बात आई है तो अडानी ग्रीन एनर्जी के द्वारा गुजरात के खावड़ा में दुनिया का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा पार्क बनाया जाएगा। मध्य प्रदेश में उज्जैन में पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है और राजस्थान की जैसलमेर में 115 मिलियन वर्ष पुराने शार्क जीवाश्म की खोज। तो अभी हाल ही में मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को असम सरकार यानी हेमंता बिस्वा शर्मा की सरकार के द्वारा निरस्त कर दिया गया है। इस अधिनियम में विवाह पंजीकरण यानी मैरिज रजिस्ट्रेशन किया जाता था, लेकिन इसमें एक कमी ये थी कि इसमें मैरिज रजिस्ट्रेशन उनका भी कर दिया जाता था जिसमें लड़की की आयु 18 वर्ष से कम होती थी और लड़के की आयु 21 वर्ष से कम होती थी, उनका भी रजिस्ट्रेशन होता था। तो इन सभी पॉइंट को देखते हुए असम सरकार के द्वारा इस अधिनियम को निरस्त करने का फैसला लिया गया है। असम से related important current affairs discuss कर लेते हैं। तो निजुत मोइना योजना असम राज्य में शुरू की गई है। आईआईएम कामरूप की स्थापना असम में की जाएगी। आपदा रिपोर्टिंग और सूचना प्रबंधन प्रणाली को असम राज्य में लॉन्च किया गया है। भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो 2024 का आयोजन असम के गुवाहाटी में किया जाएगा। असम के चीफ मिनिस्टर हेमंता बिस्वा शर्मा ने एक किताब का अनावरण किया है जिसका नाम है पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम उन्नीस से 1971। पूर्वोत्तर का पहला प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल असम के डिब्रूगढ़ में खोला गया है। असम की बेसिक जानकारी भी डिस्कस कर लेते हैं। Capital Dispur, chief minister Himanta Biswa Sarma और राज्यपाल हैं गुलाबचंद कटारिया। विधानसभा की यहाँ पर 126, लोकसभा की 14 और राज्यसभा की 7 सीटें हैं। असम की लोकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, असम में कुछ नेशनल पार्क हैं जैसे काजीरंगा, मानस, डिब्रू सैखोवा, नामेरी, ओरंग, देहिंग और रायमोना। ये सभी नेशनल पार्क असम राज्य में स्थित हैं। पीएम स्वनिधि योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन बना है? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश पीएम स्वनिधि योजना के अंतर्गत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य बना है। अच्छा, छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ पर रामलला दर्शन योजना शुरू की गई है। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा कश्मीर में महाराष्ट्र भवन बनाया जाएगा। और तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में इसरो के दूसरे स्पेस पोर्ट का उद्घाटन किया गया है। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये पीएम स्वनिधि योजना क्या है। तो यह योजना 2020 में कोविड 19 महामारी के दौरान केंद्र सरकार के द्वारा शुरू की गई थी। तो इसमें जो शहर में सड़कों के किनारे छोटा-छोटा सा व्यापार करते हैं, ठेला लगाता है कोई या फिर छोटी सी दुकान करता है, तो ऐसे व्यापारियों को पचास हजार रुपए का ऋण उपलब्ध कराया जाता था इस योजना के तहत। तो इस योजना में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन बना है? मध्य प्रदेश। उसके बाद दूसरा नंबर है असम का। अच्छा, इसी योजना में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले नगर निगम कौन है? तो वो है दिल्ली नगर निगम। दूसरे नंबर पर है बृहत बेंगलुरु महानगर पालिका और तीसरे नंबर पर है अहमदाबाद नगर निगम। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट और रैंकिंग डिस्कस करते हैं। तो टाटा ग्रुप भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बना है। दुनिया में भारत तीसरा सबसे बड़ा घरेलू एयरलाइन बाजार बना है। विराट कोहली भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी ब्रांड बने हैं। उनका ब्रांड वैल्यू है दो सौ सत्ताईस दशमलव नौ million dollar. HR consultancy Mercer की रिपोर्ट के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन बना है? मुंबई। वैश्विक शांति सूचकांक 2024 में आइसलैंड पहले स्थान पर है और भारत 116वें स्थान पर है। अच्छा, भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नाइट्रस ऑक्साइड उत्सर्जक देश बना है। पहले स्थान पर कौन है इस मामले में? China. The Lancet Planetary Health Journal में प्रकाशित एक अध्ययन रिपोर्ट के अनुसार भारत में हर साल वायु प्रदूषण से तैंतीस हजार लोग मर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र की विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या दो हज़ार बासठ तक एक दशमलव सात शून्य बिलियन तक पहुंचने की संभावना है। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी सिविल्स अभय हस्तम योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह तेलंगाना राज्य में शुरू की गई है। चलिए ऑप्शन डिस्कस कर लेते हैं। तो हरियाणा में अभी हाल ही में IT सक्षम युवा योजना शुरू की गई है।
तमिलनाडु में नीनगल नालामा योजना शुरू की गई है और उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान यानी माई युवा योजना शुरू की गई है। तो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं ए रेवंत रेड्डी, तो उनके द्वारा राजीव गांधी सिविल्स अभय हस्तम योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले उम्मीदवारों को उनकी तैयारी के लिए एक लाख रुपए दिए जाएंगे। तेलंगाना Current Affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो इंदिराम्मा आवास योजना तेलंगाना में शुरू की गई है। एक मुफ्त योजना भी तेलंगाना में शुरू की गई है। अभी हाल ही में जनजातीय उत्सव समक्का सरलम्मा जतारा का आयोजन तेलंगाना में किया गया है। गृह ज्योति योजना तेलंगाना में शुरू की गई है। प्रजा पालन कार्यक्रम तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। महिलाओं ट्रांसजेंडर्स के लिए फ्री बस यात्रा योजना किसने शुरू की है? तेलंगाना की गवर्नमेंट ने। विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर किस राज्य में बनाया गया है? तेलंगाना में। और समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय तेलंगाना के मुलुगु जिला में स्थापित किया जाएगा। तेलंगाना की बेसिक जानकारी डिस्कस करते हैं तो 2 जून 2014 को इसको स्थापित किया गया था। हैदराबाद कैपिटल है। ए रेवंत रेड्डी चीफ मिनिस्टर है जो कि कांग्रेस पार्टी के हैं। और राज्यपाल कौन है? सीपी राधाकृष्णन। इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है तेलंगाना का। वैसे ये झारखंड के गवर्नर हैं। विधान परिषद की यहाँ पर 40, विधानसभा की 119, राज्यसभा की 7 और लोकसभा की 17 सीटें हैं। यहाँ पर आप तेलंगाना की लोकेशन देख लीजिएगा। राष्ट्रीय उद्यान है कासू ब्रह्मानंद रेड्डी और महावीर हरिना वनस्थली और मृगावनी राष्ट्रीय उद्यान। तो ये सभी राष्ट्रीय उद्यान तेलंगाना राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, पाई सन्निकटन दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा 22 जुलाई को। तो हर साल 22 जुलाई को पाई सन्निकटन दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 15 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया गया है? विश्व युवा कौशल दिवस। 11 जुलाई को आपको याद होगा विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया है और 20 जुलाई को विश्व शतरंज दिवस मनाया गया है। तो ये फैक्ट आप नोट कर लीजिएगा। तो पाई के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, मैथमेटिक्स में आपने इसका काफी यूज किया होगा। पाई सन्निकटन दिवस 22 जुलाई को मनाया जाता है। देखिए पाई का मान कितना होता है? बाईस बटा सात, ठीक है। तो 22 तारीख है आज और सातवां महीना है, तो इसलिए इस दिवस को पाई सन्निकटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। और 14 मार्च को पाई दिवस मनाया जाता है। तो पाई दिवस अलग है और पाई सन्निकटन दिवस अलग है, ठीक है। तो इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जुलाई माह के प्रमुख दिवस डिस्कस कर लेते हैं। तो 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस, इसके अलावा 1 जुलाई को एसबीआई का स्थापना दिवस, जीएसटी दिवस और राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस मनाया जाता है। 2 जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस, विश्व यूएफओ दिवस मनाया जाता है। 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस, 4 जुलाई को अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस और 7 जुलाई को विश्व स्वाहिली भाषा दिवस मनाया जाता है। 10 जुलाई को नेशनल फिश फार्मर्स डे, बारह जुलाई को विश्व पेपर बैग दिवस और 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस, 18 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस, 20 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस, 22 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस और 22 जुलाई को अभी हमने डिस्कस किया है पाई सन्निकटन दिवस मनाया जाता है। और 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस और 23 जुलाई को बाल गंगाधर तिलक जयंती भी मनाई जाती है। 23 जुलाई को चंद्रशेखर आजाद की जयंती भी मनाई जाती है। और 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस और 27 जुलाई को सीआरपीएफ का स्थापना दिवस, 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस, 28 जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस और 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कोर्ट में हाइब्रिड कोर्ट रूम का उद्घाटन किया गया है? आंसर हो जाएगा दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट में। तो जो दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट है तो उसमें एक हाइब्रिड कोर्ट रूम का उद्घाटन किया गया है। हाइब्रिड कोर्ट रूम का मतलब यह है कि यहाँ पर कामकाज हाथों से भी किया जाएगा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके भी यहाँ पर कामकाज किया जाएगा। कुछ important current affairs डिस्कस करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड। तो केरल ने अपनी स्कूली पाठ्यपुस्तकों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को शामिल किया है। हनुमान एआई चैटबॉट को अभी हाल ही में अंठानबे भाषाओं में लॉन्च किया गया है। डीडी किसान ने एआई एंकर लॉन्च किए हैं जिनका नाम है कृष और भूमि। ओपन एआई का deep machine learning based chatbot कौन है? Chat GPT. अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सशस्त्र बलों और भारतीय तटरक्षक बल के कितने कर्मियों को विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया है? आंसर हो जाएगा चौरानबे कर्मियों को। तो प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा हमारे देश के army chief general Upendra Dwivedi और नौसेना के चीफ एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी को परम विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया गया है। तो सशस्त्र बलों और भारतीय तटरक्षक बल के चौरानबे कर्मियों को अभी हाल ही में विशिष्ट सेवा मेडल प्रदान किए गए हैं। दोस्तों, lieutenant general M B Suchindra Kumar और lieutenant general N S Raja Subramani को अभी हाल ही में परम विशिष्ट सम्मान प्राप्त हुआ है। तो राष्ट्रपति ने इकतीस परम विशिष्ट सेवा मेडल और चार उत्तम युद्ध सेवा मेडल अभी हाल ही में प्रदान किए हैं। नासा ने किस ग्रह पर सल्फर की खोज की है? तो नासा ने अभी हाल ही में मार्स ग्रह पर यानी मंगल ग्रह पर सल्फर की खोज की है। तो दोस्तों, ये काफी बड़ी उपलब्धि है नासा की। तो नासा ने शुद्ध रूप में सल्फर प्राप्त किया है मंगल ग्रह पर। और दोस्तों, मंगल ग्रह की बात करें तो इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है क्योंकि इस पर आयरन ऑक्साइड की सबसे ज्यादा अधिकता है। मंगल के दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। इसके ध्रुवों पर 50 लाख क्यूबिक किलोमीटर बर्फ जमी हुई है। मंगल छह सौ सतासी दिन में सूर्य की परिक्रमा करता है।
1965 में नासा ने मंगल ग्रह पर मेरिनर फोर स्पेसक्राफ्ट भेजा था और यह पहला सफल मंगल मिशन था। इसरो के द्वारा मंगलयान 24 सितंबर 2014 को मंगल की कक्षा में पहुंचाया गया था। चलिए कल के Current Affairs के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो स्पेस एक्स और एक्स के मुख्यालय को कहां स्थानांतरित किया गया है? टेक्सास में। गेवरा और कुसमुंडा कोयला खदानें किस राज्य में स्थित हैं, जो विश्व की 10 सबसे बड़ी कोयला खदानों में शामिल हुई हैं? छत्तीसगढ़। उर्सुला वॉन डेर लेन फिर से यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष चुनी गई हैं, उनका संबंध किस देश से है? जर्मनी। नीति आयोग ने किस वर्ष तक 500 अरब डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण का लक्ष्य रखा है? 2030 तक। विनय मोहन क्वात्रा किस देश में भारत के नए राजदूत बनाए गए हैं? अमेरिका। गुजरात में किस वायरस के कारण 15 लोगों की मौत हुई है? चांदीपुरा वायरस के कारण। हाल ही में नासा ने सौरमंडल के बाहर कितने नए ग्रहों की खोज की है? छह। Wings to our hopes volume first पुस्तक का विमोचन किया गया है, इसमें किसके महत्वपूर्ण भाषणों का संकलन किया गया है? द्रौपदी मुर्मू के, यानी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के भाषणों का संकलन किया गया है इस पुस्तक में। हैरी मैसी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? प्रहलाद चंद्र अग्रवाल को। जेडएसआई के वैज्ञानिकों ने किस राज्य के समुद्री तट से डॉग फिश शार्क की एक नई प्रजाति की खोज की है? केरल। बायोलॉजी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आरबीसी का कब्रगाह किसे कहा जाता है? प्लीहा को। मुख से निकलने वाली लार के द्वारा किसका पाचन किया जाता है? स्टार्च का। सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन है? माइकोप्लाज्मा। रुधिर कैंसर का दूसरा नाम क्या है? ल्यूकेमिया। और लोहे की कमी से, यानी लोहे की कमी से कौन सा रोग होता है? एनीमिया। सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण किसने किया था? हरगोविंद खुराना ने। मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? सेरिब्रम के द्वारा। और शरीर का तापमान कहाँ नियंत्रित होता है? हाइपोथैलेमस में। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली क्या कहलाती है? ड्यूरामीटर। कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि लाडला भाई योजना किस राज्य में शुरू की गई है, तो यह महाराष्ट्र राज्य में शुरू की गई है। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर महाराष्ट्र बताया हुआ है। दोस्तों, कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें तो यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसको ज्वाइन करने के लिए आपको टेलीग्राम पर जाना है और Studykar ऑफिशियल सर्च करना है, तो वहां पर हमारा चैनल मिल जाएगा। Studykar के ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ पर paid course, e book, test series ये सभी मिल जाएगा। दोस्तों, monthly current affairs, yearly current affairs और सिक्स मंथ के Current Affairs की Ebook आपको ऐप पर मिल जाएगी। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें।